Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Prerna News, जहां मिलती है स्पोर्ट्स की हर छोटी से बड़ी खबर आपको सबसे पहले। दोस्तों, अगर आप भी सीएसके और महेंद्र सिंह धोनी के फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, साथ ही वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। तो इंडियन प्रीमियर लीग 2020 का चौंतीसवां मैच आज चेन्नई सुपर किंग्स और delhi capitals के बीच खेला गया। शारजाह में खेले जा रहे इस मैच में चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने delhi capitals के खिलाफ टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। चेन्नई की टीम में पीयूष चावला की जगह केदार जाधव को अंतिम ग्यारह में शामिल किया गया। वहीं दिल्ली ने पिछले मुकाबले प्लेइंग इलेवन में कोई भी बदलाव नहीं किया था। तो पहले बल्लेबाजी करते हुए चेन्नई सुपर किंग्स ने निर्धारित 20 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर एक सौ उनासी रन बना दिए। चेन्नई की तरफ से फॉफ डुप्लेसी ने सर्वाधिक अंठावन रनों की पारी खेली। पिछले मैच की तरह आज भी फॉफ डुप्लेसी के साथ सैम कुरेन ओपनिंग करने आए थे, लेकिन आज चेन्नई का यह दाव नहीं चला और पहले ओवर की तीसरी गेंद पर ही चेन्नई सुपर किंग्स को तुषार देशपांडे ने पहला झटका दिया। तीन गेंदों में शून्य रन बनाकर खेल रहे सैम कुरेन को तुषार देशपांडे ने आउट किया। वहां से शेन वाटसन और डुप्लेसी ने थोड़ी धीमी बल्लेबाजी करी और छह ओवर की बात करें तो छह ओवर के पावर प्ले के बाद सीएसके का स्कोर एक विकेट के नुकसान पर उनचालीस रन हो गया था। इनिंग का पहला स्ट्रेटजिक टाइम आउट आठवें ओवर की समाप्ति पर लिया गया। इस समय चेन्नई का स्कोर एक विकेट के नुकसान पर महज सैंतालीस रन ही था। वहां से दोनों खिलाड़ियों ने थोड़ी गियर बदली और दस ओवर की समाप्ति पर टीम का स्कोर इकहत्तर रन हुआ। बारहवीं ओवर की चौथी गेंद पर चेन्नई सुपर किंग्स को एनरिच नोकिया ने दूसरा झटका दिया। अट्ठाईस गेंदों में छह चौके की मदद से छत्तीस रन बनाकर खेल रहे शेन वाटसन को एनरिच नोकिया ने क्लीन बोल्ड किया। इस समय टीम का स्कोर ग्यारह दशमलव चार ओवर में सत्तासी रन बन गया था। उन्होंने दूसरी विकेट के लिए फॉफ डुप्लेसी के साथ मिलकर सड़सठ गेंदों में सतासी रनों की साझेदारी करी। तेरह ओवर की समाप्ति पर सीएसके के इनिंग का दूसरा स्ट्रेटेजिक टाइम आउट लिया गया। इस समय चेन्नई का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर चौरानवे रन बन गए थे। पंद्रहवें ओवर की चौथी गेंद पर चेन्नई सुपर किंग्स को कगिसो रवादा ने तीसरा झटका दिया। सैंतालीस गेंदों में छह चौके और दो छक्के की मदद से अंठावन रन बनाकर खेल रहे फॉफ डुप्लेसी को कगिसो रवादा ने shikhar dhawan के हाथों कैच आउट कराया। फिर बल्लेबाजी करने आए हम सबके फेवरेट एम एस धोनी, लेकिन आज उनके बल्ले से कुछ खास रन निकल नहीं सके और महज पांच गेंदों में तीन रन ही बनाकर आउट हो गए। लेकिन वहां से अंबाती रायडू के साथ मिलकर ravindra jadeja ने शानदार तेरह गेंदों में ही तेरह तैंतीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। इन दोनों के बीच पांचवें विकेट के लिए महज इक्कीस गेंदों में ही पचास रनों की अटूट साझेदारी हुई। आखिरी पांच ओवर की बात करें तो चेन्नई ने इसमें तेरह दशमलव चार की औसत से सड़सठ रन जोड़ दिए और अपना एक मूल्यवान विकेट भी गंवाया। तो दोस्तों, जवाब में 180 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी delhi capitals की शुरुआत उतनी अच्छी नहीं रही। पाली के पहले ही ओवर की दूसरी ही गेंद पर दीपक चाहर ने सलामी बल्लेबाज पृथ्वी शॉ को पवेलियन भेज चेन्नई की पहली कामयाबी दिलाई। शॉ अपना आज खाता भी नहीं खोल सके थे। उसके बाद बल्लेबाजी करने आए अजिंक्य रहाणे आज फिर से फ्लॉप साबित हुए और पांचवें ओवर की पहले ही गेंद पर delhi capitals को दीपक चाहर ने दूसरा झटका दिया। दस गेंदों में एक चौके की मदद से आठ रन बनाकर खेले अजिंक्य रहाणे को दीपक चाहर ने सैम कुरैन के हाथों कैच आउट करवाया। छह ओवर की पावर प्ले की बात करें तो उसके बाद दिल्ली का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर महज इकतालीस रन था। वहां से कैप्टन श्रेयस अय्यर और shikhar dhawan ने एक अच्छी साझेदारी करी। बारहवें ओवर की तीसरी गेंद पर delhi capitals को डेवन Bravo ने तीसरा झटका दिया। तेईस गेंदों में एक चौके और एक छक्के की मदद से तेईस रन ही बनाकर खेल रहे श्रेयस अय्यर को डेवन Bravo ने फफ डुप्लेसिस के हाथों कैच आउट कराया। इस समय टीम का स्कोर ग्यारह दशमलव तीन ओवर में चौरानवे रन था। वहां से shikhar dhawan ने मार्कस स्टोनिस के साथ 25 गेंदों में 43 रनों की साझेदारी करी और सोलहवें ओवर की चौथी गेंद पर delhi capitals को शार्दुल ठाकुर ने चौथा झटका दिया। यहां से 14 गेंद में एक चौके और दो छक्के की मदद से 24 रन बनाकर खेल रहे मार्कस स्टोनिस को शार्दुल ठाकुर ने अंबाती रायडू के हाथ कैच आउट कराया। इस समय टीम का स्कोर 15.4 ओवर में एक सौ सैंतीस रन था। तो दोस्तों, यहां से जीत के लिए दिल्ली को 26 रनों 26 गेंदों में 43 रनों की दरकार थी। shikhar dhawan ने एक छोर से अच्छी बल्लेबाजी करी और अपना शतक पूरा किया। जी हाँ दोस्तों, आज shikhar dhawan ने अपना शानदार शतक भी पूरा किया। तो आखिरी ओवर की बात करें तो आखिरी छः बॉल पे दिल्ली को जीत के लिए 17 रन चाहिए थे और दिल्ली ने ये मैच आसानी से जीत लिया। दोस्तों, आपका इस पर क्या विचार है कि आज चेन्नई से कहाँ चूक हुई, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताएं। साथ ही आईपीएल के अन्य सभी अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.